हैलो फ्रेंज कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हूँ आप लोग अच्छे होंगे बरिया होंगे आज मैं आप लोगों के साथ ऐसे ही कुछ चोटे चोटे टीफ शेयर करूंगी जो टीफ हमरे डेली लाइफ में बहुती ज़्यादा काम आएगा तो चलिए टीफ हम देख ले फिर इसको इस तरीके से आधा करके हम इसको काट लेंगे फिर एकदम बारिक तरीके से हमें इसको छोटे चोटे पीसेस में काटना पड़ेगा नीचे साइड इसको इस तरीके से देखिए उपर साइड काटना होगा नीचे साइड एक साथ में रखना होगा इस तरीके से सा जो पारवल पीसेस हैं मैंने इस तरीके से काट लिये हैं फिर एक बरतन में मैं ले रहे हूं देखिए दो चम्मच के करीब फ्रेंड चावल के आटा थोड़ा सा नमद थोड़ा सा हल्दी कलोंची थोड़ा सा मीर्च पाउडर धनिया पाउडर अच्छे तरीके से मिला थोड़ा सा मैं निम्बू का रस दे रही हूं इससे खटपन आएगा खाने में अच्छा लगेगा थोड़ा सा पानी देकर बड़िया एक बेटर हमें तयर करना पड़ेगा जो पारवल हमने काट लिये थे ना उसको बेटर में डुबो कर हमें इसको फ्राई करना होगा इत की ऐसकкое खा सकते हैं चावल के साथ खा सकते हैं आगला जो टीपस हैनली तो हम सभी लोगी भाते हैं फ्रेंद लेकिन क्या होता है यह जो मुंभली होते हैं इसका चीलका आगर तोड़ने जाये तो बहुत ही तकलिफ होती है कर दच्छोटे बैच्चों सही निसका जो छीलक है ना तोड़ते रहते हैं तो हमारे घर में cloth clip सभी के पास मौझूद है cloth clip की मदद से देखिए कितना आराम से हम इसका छिलका जो है इस तरीके से खोल सकते हैं और हमें हाथ से भी पेशार करने की जरूरत नहीं परेगा उंगली से इस तरी से cloth clip के बीच में फसाईएगा फिर हलका सा आप प्रेस करेंगे ना बहुत ही आसानी से मुमफली के जो छिलके हैं आप इसको तोड़ पाएगे इस तरीके से हम कम समय में बहुत सारे मुमफली के छिलके तोड़ पाएंगे कोई भी दिक्कत नहीं होगी अच्छे लेगे तो जरूर आप भी ट्रॉए करके सकते हैं हमारे घर में जो इलेक्टिका वैर होते ही ना तार होते हैं देखें नेल कटर की मदद से इसके अंदर जो तंबे का तार है इसको हमें निकालना पड़ेगा थोड़ा साप नेल कटर की मदद से काट करेंगे ना तो देखें बहुती आसानी से तंबे का तार निकल पा अगर बराज छेद है तो दो तिन ले सकते हैं तो मेरा सुई में एक छोटा सा छेद है मैं एक ही थमबे का ताल ले रही हूँ फिर इसके यू शेप में हमें इसको मोड़ना पड़ेगा फिर हम क्या करेंगे हमारे घर में जो इस तरीके का क्लॉद क्लिप होते हैं ना क्लॉद क्लॉद क्लिप में हमें बीच में इसको रखना होगा इसलिए मैं थोड़ा सा फेबी कोई गम क्लॉद क्लिप में लगा रही हूँ फिर क्या करेंगे फ्रेंड इस तरीके से हमें जो तंबे का तार लिए हुए है ना ए जो हमने फेबी कोई डाले है फेबी कोई के बीच इस हैं कैसे यूज़ करेंगे जिस स्वी में हम धागा डाल सकते देखिए कितना मजबूत हुआ avait एक खुलेगा नहीं बहुत साल तक यूज़ कर पाएंगे तो चलिए किस तरीके से हम स्वी में हागा डाल सकते हैं आराम से देख लेते हैं पहले क्या करना होगा फ्रेंड मैंने यहापर सुई ले लिया है सुई को क्या करेंगे जो छेद है ना इस तरीके से हमें तंबे का तार के अंदर सुई को फसाना होगा फिर धागा को भी तंबे का तार के अंदर डाल देंगे फिर हम इस तरीके से सुई को निकाल लेंगे दे एकदम सेगेंड भी नहीं लगेगा और सुई में हम धागा डाल पाएंगे इस तरीके से और्गनेजर बजार से खरिदने जाए तो बहुती ज़्यादा पैसा लगता है बीना पैसा खर्च किये हुए ही आप घर पर इसो बना सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपका काम भी बहुती आसान हो जाएगा जिस डिब्बे में आप धागा रखते हैं उस पे रख दीजिएगा सालों साल यूज कर पाएंगे अच्छे लगे जरूर ए टीफ साब भी ट्राइ करना उम्मीद करती हूँ आपको भी अच्छा लगेगा आगला चो टीफ से कई बार हम के पाइप में जम जाते हैं और सिंख में पानी इस तरह से रहते हैं तो गंदा लगता है इसके लिए ना एक कैची ले लीजिएगा कैची की मदद से इस तरीके से पाइप का जो सामने वाला हिस्सा है इस तरीके से गंदेगी आप इस तरीके से कैची की मदद से काट तो बहुत ही आसानी से गंदेगी देखिए निकल जाएगा साग या इस तरीके का सब्जी जब भी हम धोते हैं चोटे चोटे टुकरे पाइप के अंदर चला जाते हैं जिसके कारण पाइप एकदम से ब्लोग हो जाते हैं तो कैची की मदद से एट टीप्स अपलाई करके करके देखिएगा उम्मीद करते हूं ये टीप्स आपको भी काम आएगा आगला जो टीप्स है कई वर खाना बनाने के समय कीचेन स्लप में फ्लोर पैर इस तरीके से ओयल गिर जाते हैं अगर इस तरीके से ओयल गिर जाने पर हम कप्रे से इसको क्लीन करेंगे ना कप्रे भ फोर असा गेहू का आटा अप इस तरीके से डाल दीजिएगा फिर हातों की मदद से एक दो मिनिट बात रफ करेंगे न सारा जो ओयल है ग्रेहू का आटा एब्सॉफ कर लेगा और आपका जो कीचेन स्लाप हो या फ्लोर हो एकदम से क्लीन हो जाएगा कोई कपड़ा आपको यूज करने के जरूरत जरूरत नहीं पड़ेगा देख सकते हैं मेरा जो कीचेन स्लाप है एकदम से क्लीन हो गया है तो अच्छे लेगे जरूरा भी ट्राइ करके देखिएगा आगला जो टीप से चावल तो हम सभी लोगी खाते हैं कई बाद चावल पकाने के समय हम दूस प्याज काटकर आप चावल के बीचों बीच रख दीजिए इस तरीके से ढखकर 10 मिनिट के लिए 10 मिनिट तक प्याज को रखने से क्या होगा प्याज जो जले हुए बद्बू है एब्जर्ब कर लेगा और चावल जो है आपका खाने लायक हो जाएगा और फेकना नहीं प जीएगा कोई भी हॉइट कलर का टूट पेस्ट ले लीजिएगा फिर इस तरीके से आप इसको लगा कर एक दो मिनिट के लिए छोड़ दीजिएगा एक दो मिनिट रखने से ही देखिएगा फिर आपका नए जैसा हो जाएगा पुराना एक कॉसबाइट की मदर से मैं इस थोड़ा सा मैं सैंपू ले रही हूँ कोई भी फेवरिट सैंपू ले लीजिएगा हमारी घर में चावल का जो पानी होते है ना मार बोलते है या फैन तो सैंपू के साथ अच्छे तरीके से मिला लीजिएगा इसको हम कैसे यूज़ करेंगे हम बाल होते हैं बहुत ही महेंग का महेंगा सैंपू से या कंडिशनर यूज़ करते हैं इससे बाल और भी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं अगर सैंपू के साथ चावल का मार आप एट करेंगे ना इसससे आपका बाल नैचरल तरीके से कंडिशनर का काम करेगा बाल बहुती तेजी से लंबा होने लगेग आपका सोफ्ट रहेगा और आपका बाल कई वर बहुती ज़्यादा ज़रते हैं वह भी कम हो जाएगा चोटा सा होम रेमिडी है जरूर आप भी ट्राइ करेंगे ना बहुती अच्छा रिजल्ट मिलेगा क्योंकि ये नैचरल चीज है अच्छे लगे तो जरूर ट्राइ कर के देखिएगा